नमस्कार दोस्तों सोगते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में फ्रेंट्स आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप किस प्रिकार अपने अंचाहे बालों से चुटकारा पा सकते हैं फ्रेंस वीडियो शुरूर करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजे और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें अब बढ़ते हैं वीडि बहिलाओं की परेशानिया यहीं खतम नहीं होती इतना सब कुछ करवाने के बाद भी चेहरे के अंचाहे बाल उनकी खुबसूरती के दुश्मन हमेशा बने रहते हैं क्या आप भी ऐसी समस्या से पीडित हैं अगर आपको भी ऐसी प्रकार की कोई समस्या हैं तो आपको खबर आने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आज आपको इस वीडियो में ऐसा इन घरेलू उपाई बताऊंगे जिसकी मदद से आप अपने अंचाहे बालों से चुटकारा पास सकते हैं चेहरे की तोचा बहुत ही सेंसिटिव होती है ऐसे में वेक्सिंग या ब्लीज के जरिय इन अंचाहे बालों से चुटकारा पाना आपकी स्कीन के लिए नुकसान दायक हो सकता है अगर आप भी इसी तरह की समस्यां से परिशान है तो अंडे और चीनी का घरेलू उपाई आपके काम आर सकता है तो फ्रेंज जानते हैं कि आखिर इसका इस्तमाल आपको किस प्रिक आपके चीनी का इस्तमाल करने से तोचा की डेड सकिन साफ होती है जब आप इन दोनों चीजों का इस्तमाल फेस्पेक के रूप में करती हैं तो आपके चेरे से सारे अंचाहे बाल आसाने से निकल जाते हैं आए जानते हैं आखिर आपको कैसे इसका फेस्पेक बनाना है अ अपसे पहले एक अंडे के सफेद भाग में दो चमचीनी मिलाकर उसका पेस्ट बना ले। इस पेस्ट को चेहरे पर लगाकर सूखने दे। फेस्पेक सूखने पर चेहरे को हलकी हातों से मसाज करते हुए धोले। इस उपाइक को हफ़ते में दो बार करें। ऐसा करने से आपके चेहरे के अंचाहे बाल हमेशा के लिए खतम हो जाएंगे जो लोग चेहरे के अंचाहे बालों को हटाने के लिए अंडे का इस्तमाल नहीं करना चाते हैं वो अंडे की जगन नीवू का रस इस्तमाल कर सकते हैं इसके लिए दो चम्मच निभू के रस में दो चम्मच चीनी और दस चम्मच पानी मिलाकर उसका पेस्ट तयार कर लें इस पेक को छेरे पर 15 मिनित तक लगाने के बाद मसाज करते हुए साधे पानी से धो ले इस उपाई को अफते में दो से तीन बार जरूर अपनाए ऐसा करने से आपको अंचाहे बालो से चुटकारा मिल जाएगा तो देखा फ्रेंस आपने यह थे मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे जैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूले थैंक्यू फ्रेंस मिलते हैं अब अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई